पंचेंद्रियों में से कान एक है। कान ये एक शरीर का आश्चर्यकारक भाग है, जिस कारण मानव तथा अन्य प्राणियों को आजू बाजू में क्या चल रहा है ये सुनाई देता है। ध्वनि का वर्गीकरण वारंवारता से कर सकेंगे। 20 हर्ट्ज से कम वारंवारता ध्वनि को अवश्राव्य ध्वनि इंफ्रासाउंड कहते हैं। बीस हजार हर्ट्ज से ज्यादा वारंवारता के ध्वनि को श्रव्यातीत ध्वनि अल्ट्रासाउंड कहते हैं। सशक्त जवान व्यक्ति के सुनने की क्षमता 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज होती है, उसे श्राव्य ध्वनि कहते हैं। उम्र बढ़ती है वैसे लोगों की सुनने की तथा श्राव्य क्षमता कम होती है। सामान्य ज्येष्ठ तथा प्रौढ़ व्यक्ति को सिर्फ 12 से 14 किलो हर्ट्ज वारंवारता तक सुनाई देता है। आप जब श्रवण परीक्षा देते हैं तब ऑडियोलॉजिस्ट एक आलेख तैयार करते हैं। इस आलेख से पता चलेगा कि उच्च ध्वनि की विविध वारंवारता आपको सुनाई देती है या नहीं। अवश्राव्य ध्वनि, जिसे कभी-कभी नीचे स्तर का ध्वनि कहते हैं, वो 20 हर्ट्ज से कम वारंवारता का ध्वनि होता है। मानव को सुनने का ये नीचा स्तर होता है। नैसर्गिक अथवा कृत्रिमता से अवश्राव्य ध्वनि मिल सकता है। इस वारंवारता का ध्वनि भूकंप तथा भूचाल मापने से निगडित पृथ्वी के अंदर खड़क तथा खनिज तेल की खोज करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। हाथी अवश्राव्य आवाज निकालते हैं जो कठिन जमीन से जा सकता है और अन्य हाथी के झुंड सैकड़ों किलोमीटर दूर रहने से भी इसी आवाज का सुराग ले सकते हैं। तिमिंगल यानी देवमासा और कुछ प्राणी अवश्राव्य ध्वनि का उपयोजन दूरस्थ संवाद के लिए करते हैं। कृत्रिम स्रोत यानी अणुशक्ति विषयक रासायनिक विस्फोट इंजन, यंत्र सामग्री तथा हवाई जहाज है। अवश्राव्य ध्वनि में दूरस्थ प्रक्षेपण क्षमता होती है। श्रव्यातीत ध्वनि यानी 20,000 हर्ट्ज से ज्यादा वारंवारता के ध्वनि मनुष्य की उच्च श्रवण क्षमता होती है। श्रव्यातीत ध्वनि के भौतिक गुणधर्म श्राव्य ध्वनि से अलग नहीं है, सिर्फ मनुष्य उसे सुन नहीं पाते। ये मर्यादा हर एक व्यक्ति में अलग अलग होती है। वह सशक्त जवान व्यक्ति में 20,000 हर्ट्ज होती है। चमगादड़ श्रव्यातीत ध्वनि का उपयोजन शिकार तथा बाधा खोजने के लिए करते हैं। कुत्ता और बिल्ली की श्रवण क्षमता श्रव्यातीत ध्वनि तक लंबी होती है। श्रव्यातीत ध्वनि का उपयोजन कुत्तों को प्रशिक्षित करने के लिए होता है। कुत्ते सीटी बजाते समय श्रव्यातीत ध्वनि छोड़ देते हैं। कुत्तों की सीटी बजाने की वारंवारता 23 से चौवन किलो हर्ट्ज के बीच होती है। इकोलोकेशन, जिसे बायोसोनार कहते हैं, ये अनेक प्रकार के प्राणियों से उपयोजित जैविक सोनार होता है।
इकोलोकेटिंग प्राणी वातावरण में श्रव्यातीत ध्वनि निकालते हैं और वो ध्वनि सामने वाले पदार्थ पर पटक कर आने वाले प्रतिध्वनि वे प्राणी सुनते हैं। वस्तु का अंदाजा लेने के लिए तथा ठिकाना ढूँढने के लिए प्रतिध्वनि का उपयोग करते हैं। चमगादड़ अलग अलग श्रव्यातीत ध्वनि तंत्र शिकार करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। श्रव्यातीत ध्वनि साधन 20 हर्ट्ज से अनेक गीगा हर्ट्ज वारंवारता तक काम कर सकते हैं। श्रव्यातीत ध्वनि साधनों का उपयोजन वस्तुओं की खोज तथा अंतर नापने के लिए होता है। वैद्यकीय क्षेत्र में श्रव्यातीत ध्वनि का उपयोजन सोनोग्राफी में अविनाशकारी उत्पादन और रचना इनके कसौटी के लिए उनके आदर्श दोष खोजने के लिए किया जाता है। उद्योग में श्रव्यातीत ध्वनि सफ़ाई, मिलावट और रासायनिक क्रियाओं की गति बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। सोनार, साउंड नेविगेशन और रेंजिंग। सोनार ये तंत्र श्रव्यातीत ध्वनि तरंगों का उपयोग पानी के पृष्ठभाग के नीचे वाले तथा ऊपर वाली वस्तुएँ खोजने के कारण होता है। सोनार के दो प्रकार होते हैं, सक्रिय सोनार और निष्क्रिय सोनार। सक्रिय सोनार ध्वनि तरंगों का स्वीकार तथा फेंकना दोनों करते हैं। वैसे ही वस्तुओं की अभिमुखता और मर्यादा निश्चित करते हैं। निष्क्रिय सोनार ध्वनि तरंग बाहर छोड़ते नहीं, सिर्फ़ उनके पास आने वाले ध्वनि तरंग सुनते हैं। इसका प्रमुख उपयोग समुद्री वस्तु, पनडुब्बी और समुद्र मछली तथा तिमिंगल इनकी आवाज़ तथा ध्वनि खोजने के लिए होता है। सोनार में प्रेषक यंत्र, ट्रांसमीटर, ट्रांसड्यूसर, रिसीवर और डिस्प्ले होते हैं। ट्रांसमीटर एक ध्वनि का स्पंदन तैयार करता है, जिसे पिंग कहते हैं। विद्युत शक्ति ट्रांसमीटर से बाहर फेंकी जाती है, जिसका रूपांतर ट्रांसड्यूसर ध्वनि तरंग में करता है और पानी के बीच भेजा जाता है। जब ये ध्वनि तरंग एकाध वस्तु पर टकराते हैं, वे परावर्तित होते हैं। ये प्रतिध्वनि ट्रांसड्यूसर पर टकराते हैं तो उन्हें विद्युत संकेतों में रूपांतरित करते हैं। बाद में रिसीवर में बड़े होते जाते हैं और डिस्प्ले के लिए भेजे जाते हैं। अधिकांश जगहों पर ट्रांसड्यूसर ध्वनि तरंगों का प्रक्षेपण तथा वस्तुओं की खोज करता है। बहुतांशी लश्करी जहाजों पर सोनार व्यवस्था रहती है। उसका उपयोग शत्रु के जहाज़ और टॉर्पीडो की खोज करने के लिए किया जाता है। पानी के नीचे खोजना और छुड़ाने वाले समूह में उपयोग करते हैं। जहाज़ और पनडुब्बी में विशेष सोनार बिठाए जाते हैं। उनका उपयोग पानी के नीचे संवाद करने के लिए किया जाता है। सोनार तंत्र का उपयोजन करके सागरी गहराई नापी जाती है। पानी के नीचे होने वाले टीले, दर्रे, पनडुब्बी, हिमनग, डूबी जहाज़ इत्यादि खोजने के लिए किया जाता है। सोनोग्राफी तंत्र ज्ञान में श्रव्यातीत ध्वनि तरंगों का उपयोजन शरीरांतर्गत भागों की चित्र निर्मित करने में किया जाता है।
इसमें सोनार के समान परावर्तन होता है। अलग घनता के दो ऊतियों में से सीमा रेशा तथा ऊर्जा और पास वाले द्रव की सीमा रेशा इसमें हर एक बार बीच में संकेत आने से परावर्तन होता है। श्रव्यातीत ध्वनि तरंग मानवीय शरीर में इस्तेमाल करने के कारण और अलग-अलग अंतर्भागों से आए हुए प्रतिध्वनि के कारण एकाध अवयव की तथा समस्याग्रस्त भाग की प्रतिमा तथा सोनोग्राम मिल पाता है। गर्भवती स्त्री के गर्भाशय में गर्भ का विकास देखने के लिए सोनोग्राफी का उपयोग किया जाता है। यकृत, मूत्रपिंड, मस्तिष्क और स्वादुपिंड इनकी घातक स्थिति श्रव्यातीत ध्वनि तरंगों से खोजी जाती है। हृदय के अंदर की वॉल्व और बड़ी रुधिर वाहिकाएं ऐसे धड़कने वाले भागों की हलचल भी देखी जाती है। ध्वनि तरंगों का उपयोग होने वाले अलग-अलग क्षेत्रों की जानकारी हमने ली। अंतर्जाल पर सभी तंत्रज्ञान की जानकारी लीजिए।